नमस्कार आप देख रहे हैं दाइनिक नियो सच चैनल में आप सभी का स्वागत है आई ये सीधा मिलाते हैं एक मुख ख़बर की ओर उत्तर प्रदेश के जनपत कौसांबी से इस वक्त की बड़ी ख़बर आ रही है आपको बता दें कि कौसांबी में 25 सज्जार के वांचित अपरादी रहीस की पुलिस से हुई मुडभेड में करारी पुलिस और ये सोजी प्रभारी सिधार सिंग टीम को मिली बड़ी काम्याबी आपको बता दें कि 25 सज्जार के वांचित अपरादी रहीस की पुलिस से मुडभेड में रहीस एहमत निवासी तुर्ती जिसमें गौसिक के भी दर्ज है कई मुकदमे थाना करारी का हिष्टी सीटर 71 जो कि थाना चर्वा का है सामपूर डियरा के पाथ छुपा हुआ था रही सोचना पर थाना करारी पुलिस और यसोजी टीम के द्वारा उसको पकड़ने के लिए कई घेरबंदी की पुलिस को दे पैर में लगी गोली घायल को जिला अस्पताल में कराया गया भरती रहिस के पास से एक अदद 315 बोर का तमंचा और दो जिंदा कार्तोस और अदद खुक्खाता कार्तोस एक अदद मोटरसाइकिल हीरो स्प्लेंडर हुई बरामाद बीरो रिपोर्ट डैनिक नियुस सच देखे थाना चरवा से पस्तुचोरी और पस्तुचोरी में वांचित 25 जार का इनामी जो मूलता करारी थाना छेतर का रहने वाला है और वहां का प्रिच्री दुराचारी है आज हिसामपूर डेरे के पास जो एसोजी टीम और करारी थानी के तीम गई थी गरे अपतारी के उसके साथ भी मुड्रेर में उसे गोली लगी है धायल हुआ है उसे जिला स्वताल मंजर को लाया गया है इस अपराधी के उपर गोकसी गोतसकरी पस्तुचोरी पस्तुचोरी के लगभग 25 मुकन में हैं और वो जनपत कौशामबी के अतित जनपत चित्रिपूट जनपत प खोका कार्थूश खाप्ति मातर में वरामद हुआ है जो विधिक करवाई है वह हम लोग कर रहे हैं हाँ इसके उपर 25,000 के नाम थे